Hello everyone, welcome to Apni University. सबसे पहले तो आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, एनटीए का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है रिगार्डिंग द एग्जाम डेट और एग्जाम शेड्यूल के लिए। तो सबसे पहली बात तो ये है दोस्तों कि बहुत सारी अफवाहें थी कि एग्जाम पोस्टपोन होगा आपका, लेकिन जैसा कि हमने पहले भी बोला था कि एग्जाम आपका पोस्टपोन नहीं होने वाला है, तो फाइनली एनटीए की तरफ से इस पे मोहर लगा दी गई है कि 18 तारीख को ही आपका एग्जाम होना है। इसमें कुछ बदलाव हैं जो आपके किए गए हैं। बदलाव ये है कि आपका जो एग्जाम है दोस्तों अब दो शिफ्ट पे होगा, यानी कि पहला जो हम अनुमान लगा रहे थे कि आपका एक ही शिफ्ट में यानी सिंगल शिफ्ट में आपका एग्जाम होने वाला है, एनटीए ने बोला है कि एग्जाम आपका दो शिफ्ट में होगा, मॉर्निंग और इवनिंग शिफ्ट में, लेकिन एग्जाम होगा सिंगल डे, यानी कि एक ही दिन आपका एग्जाम होगा लेकिन शिफ्ट आपकी दो होने वाली है। तो क्या-क्या चीजें हैं, क्या-क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो आपका कल जारी हुआ है, उसको एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो देखो, आज ये नोटिस बहुत इंपॉर्टेंट आप इसलिए भी है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आपका एग्जाम मॉर्निंग शिफ्ट में है या इवनिंग शिफ्ट में है, ठीक है। चलो जी, तो बात कर लेते हैं आज इस नोटिस के बारे में। सबसे पहले तो देखो, इस ये जो नोटिस है आपका कल जारी हुआ है थर्टी फर्स्ट मई को, और इस नोटिस में आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो ये है कि पहली बात तो ये एग्जाम इस बार तीन कैटेगरी के लिए हो रहा है, यानी कि जेआरएफ, नेट और असिस्टेंट जो पीएचडी है उसके लिए। JRF, assistant professor and PhD के लिए आपका एग्जाम हो रहा है। साथ में दोस्तों इसमें एक चीज इंपॉर्टेंट ये बोला गया है आपके लिए कि जो एग्जाम है वो 83 सब्जेक्ट्स में आपका हो रहा है, जो दो अलग-अलग शिफ्ट में रहेंगे आपके। साथ में दोस्तों यहां पर एग्जाम सेंटर और जो एडमिट कार्ड है आपके, उसके बारे में जो इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी वो एग्जाम से 10 दिन पहले मिलेगी, यानी कि आपको 8 जून के समथिंग, ठीक है, 8 जून के समथिंग आपको जो सिटी है उसके बारे में बता दिया जाएगा कि आपका एग्जाम सेंटर कहां पे आने वाला है। 8 जून को आपको ये पता लग जाएगा, 10 दिन पहले आपको ये पता लग जाएगा। तो अब आपके पास में वैसे भी टाइम नहीं है, मोटा मोटा देखिए तो आपके पास में 17 दिन है दोस्तों, 17 डेज हैं। तो जी जान से मेहनत कीजिए। आप देखो एग्जाम भी फिक्स हो चुका है, अब ये भी आपके मन, मन में कंफ्यूजन नहीं होगा कि एग्जाम पोस्टपोन होने वाला है। तो ये सारी अफवाहों से वैसे भी आपको दूर ही रहना था पहले। अब देखो दो तीन इंपॉर्टेंट बातें और हैं इसमें कि आपकी दो शिफ्ट होंगी, इसमें कितनी शिफ्ट होंगी, दो शिफ्ट होंगी आपकी, एक मॉर्निंग होगी एक इवनिंग होगी। तो जो मॉर्निंग शिफ्ट है वो साढ़े नौ से साढ़े बारह के बीच में रहेगी और इवनिंग शिफ्ट है दोस्तों 3 से 6 के बीच में रहेगी आपकी। और इसमें कोई ब्रेक आपका नहीं होने वाला है, दोनों पेपर आपके एक साथ रहेंगे, यानी कि आपको ऐसा नहीं है कि बीच में कोई ब्रेक दिया जाएगा। साढ़े नौ से साढ़े बारह तक कंटिन्यू पेपर 3 घंटे का, और इवनिंग में भी 3 घंटे का कंटिन्यू पेपर। इसमें जो आपके सब्जेक्ट दिए गए हैं दोस्तों, यहां पर आप देखेंगे तो 42 सब्जेक्ट का एग्जाम है जो आपका मॉर्निंग शिफ्ट में होने वाला है और यहां पर 41 सब्जेक्ट का एग्जाम है जो आपका इवनिंग शिफ्ट में होने वाला है। यहां पर आप देखेंगे तो philosophy, history, commerce, social work, public administration, music, Hindi, Kannada, Odia, Punjabi, Sanskrit, ये जितने भी हैं आपके वो आपके मॉर्निंग शिफ्ट में रहेंगे। इवनिंग शिफ्ट में कौन-कौन से एग्जाम होने वाले हैं, जैसे, अ, तीन से लेकर छह के बीच में, तो आपका इकोनॉमिक्स है, पॉलिटिकल साइंस है, साइकोलॉजी है, sociology, anthropology, education, defence and strategic strategies, home science, population studies, management, ये सब एग्जाम है जो आपके इवनिंग शिफ्ट में रहेंगे। तो ये एनटीए का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। अब देखो मुद्दे की बात आपको बताता हूं कि अभी हमारे पास में जो टाइम है दोस्तों वो बहुत कम टाइम है, यानी कि अपने पास में टाइम बचा है अभी आप देखेंगे तो मुश्किल से 17 डेज है, अंतिम 17 दिन है। तो ये जो 17 दिन है दोस्तों ये आपको फुली डेडिकेटेड देने हैं रिवीजन के लिए। रिवीजन प्लस प्रैक्टिस, दो चीजें हैं जो आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस लास्ट के टाइम पर। आप देखो बहुत सारे स्टूडेंट है जो खुद से रिवीजन कर रहे होंगे, वेल एंड गुड। अगर ऐसे स्टूडेंट जो खुद से रिवीजन नहीं कर पा रहे हैं या उनको दिक्कत आ रही है कि सर क्या पढ़े, क्या छो-, छोड़े, कहां से पढ़ें और कैसे समेटे इस सिलेबस को, समझ नहीं आ रहा है, प्रैक्टिस करें तो कहां से करें, इस बार तो ओएमआर पे भी आपका एग्जाम होने वाला है तो वो भी आपके सामने एक बड़ी समस्या होगी। तो इस सभी के लिए दोस्तों Apni University, जैसा कि आप सबको पता है, अपना फतेह बैच चल रहा है, ठीक है। और फतेह बैच में आप सभी के लिए फाइनल, अ, पंच के रूप में दोस्तों, अ, आप सभी के लिए हम डिस्काउंट लेके आए हैं 20% का। तो आपको जीआरएफ 20, ठीक है, जीआरएफ 20 कोड लगाना है। जीआरएफ 20 जैसे ही आप कोड लगा देंगे तो तुरंत आपको 20% डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये फतेह बैच है, इसमें ऑल 10 यूनिट्स का रिवीजन आपका हो जाएगा अच्छे से। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में होगा, क्लासेस आपको मिलेंगी, पीडीएफ नोट्स आपको मिलेंगे, साथ में दोस्तों टेस्ट सीरीज आपको 5 टेस्ट बिल्कुल फ्री मिलेंगे। 5 टेस्ट यहां से आपको क्या मिलने वाले हैं, बिल्कुल फ्री मिलने वाला है हमारे फतेह बैच में। ये हमारी सपोर्ट टीम के नंबर है, कोई डाउट हो तो हमारी सपोर्ट टीम को कॉल कर लीजिए। फतेह बैच से रिलेटेड सारी क्वेरीज आपको हमारी सपोर्ट टीम है वो आपको क्लियर कर देगी। इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए अगर ऑफलाइन टेस्ट सीरीज आप देना चाहते हैं तो वो बिल्कुल फ्री आपके लिए रखी गई है। फ्री ऑफलाइन टेस्ट सीरीज है आपकी, जो कि आपकी कल होने वाली है, यानी कि सेकेंड जून को आपकी होने वाली है, ठीक है। और इस टेस्ट सीरीज में आपके 3 फुल लेंथ मॉक टेस्ट रखे गए हैं जो कि ओएमआर सीट पे रहेंगे। एनटीए जैसा बिल्कुल पेपर रहेगा आपका, सॉल्यूशन के साथ में आपको पूरा दिया जाएगा, बाइलिंगुअल कंटेंट है और डिटेल एक्सप्लेनेशन होगी, रैंक जारी की जाएगी, ये सारी चीज आपको मिलने वाली है। और ये टेस्ट हमारा कहां पे होगा, जयपुर सेंटर पे होगा, जो कि रिद्धि सिद्धि के पास में है, विशाल मेगा मार्ट, वहां पे ये टेस्ट आपका होने वाला है।
और ये जो टेस्ट है दोस्तों दो जून को होगा एक, फिर नौ जून को है और फिर सोलह जून को है। तो संडे टू संडे आपके टेस्ट रहेंगे, तो इन टेस्ट को आप दीजिए, बिल्कुल फ्री है, आप रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। अगर रजिस्ट्रेशन आपका नहीं करवाया है तो ऑन the spot आके भी आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, सेंटर पे आके आप रजिस्ट्रेशन करवा लेना, वहीं से आपका पूरा हो जाएगा यहाँ से, ठीक है जी। और अगर आपने Apni University का ऐप डाउनलोड नहीं किया तो जल्दी से कर लो, यहाँ पे हमारे कोर्सेज भी मिलेंगे। और जो लोग दिसंबर की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए दोस्तों द्रोण बैच चल रहा है पेपर वन का, और पेपर टू का चल रहा है आपका धरोहर बैच, तो इनको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही है। Apni University का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर लो। कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना हो तो सब लोग कमेंट कर देना, ठीक है। उसके लिए हम आपके लिए अलग से एक वीडियो बना देंगे और कमेंट में भी आपका जवाब दे दिया जाएगा। तो सब लोग कमेंट कीजिएगा फटाफट से, चैनल को सब्सक्राइब करो और फिर मिलेंगे कल के सेशन में। आज के लिए दोस्तों इतना ही है। Thank you so much, keep smiling and keep learning.